Hello everyone, welcome to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कस्टर्ड फ्रूट केक की रेसिपी। ये देखिए कितना Soft, spongy और मॉइस्ट बना है और इसे हम बहुत ही आसान तरीके से बनाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। सबसे पहले केक टिन रेडी करेंगे। ये देखिए मैंने इस पर बटर पेपर लगाया। अगर आपके पास बटर पेपर नहीं है तो आप इसे ऑयल या घी से ग्रीस करके चारों तरफ इसके मैदा छिड़क दें। तो मैं इसे ऑयल से ग्रीस कर लेती हूँ इस तरह से अच्छे से। ये देखिए मैंने साइड में भी इसके बटर पेपर लगाया इस तरह से ये इजीली केक बाहर आ जाता है। अब हम इसे आज कढ़ाई में बेक कर रहे हैं। आप चाहें तो इसे कुकर या ओवन में भी बेक कर सकते हैं। अब हम नीचे डालेंगे नमक। इसे मैंने काफ़ी बार बेकिंग के लिए यूज़ किया है। ये देखिए कितना डार्क कलर का है। आप चाहें तो बिना नमक के भी इसे बेक कर सकते हैं, बट इस तरह नमक डालने से हीट इवनली स्प्रेड होती है। इस पर एक वायर स्टैंड रख देंगे और इसे लिड से कवर करके पाँच मिनट के लिए प्री हीट होने देंगे मीडियम फ्लेम पे। अब मैंने एक मिक्सी का जार लिया, इसमें डालेंगे आधा कप चीनी। आप चाहें तो पाउडर शुगर का यूज़ भी कर सकते हैं। इसमें डालेंगे वन थर्ड कप ऑयल, एक तिहाई कप तेल डालेंगे। अब हम इसमें डालेंगे बिल्कुल फ्रेश दही, एक तिहाई कप ही डालेंगे फ्रेश दही भी, वन थर्ड कप। और इन तीनों चीज़ों को अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। ये देखिए इन तीनों चीज़ों को हमने अच्छे से ग्राइंड कर लिया तो ये अच्छे से ये देखिए कितने बढ़िया से ब्लेंड हो गई। अब एक बोल में लगाएंगे एक स्ट्रेनर और अपने ड्राई इंग्रेडिएंट्स रेडी करेंगे। तो ये एक कप मैदा डालेंगे, रिफाइंड फ्लावर। अगर आपके पास मेजरिंग कप नहीं है तो आप एक कटोरी सेट कर लें, उसी से सारा मेजरमेंट लें। अब इसमें डालेंगे one fourth cup custard powder. तो ये मैंने वनीला फ्लेवर का लिया है, आप चाहें तो स्ट्रॉबेरी फ्लेवर का भी ले सकते हैं। ये आपको इजीली मार्केट में मिल जाएगा। वन टीस्पून बेकिंग पाउडर डालेंगे और वन फोर टीस्पून डालेंगे बेकिंग सोडा। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से ये देखिए छान लेंगे। इस तरह छानने से क्या होता है, इसमें एयर ट्रैप हो जाती है और केक हमारा बहुत बढ़िया से राइज होता है। इन्हें अच्छे से मिक्स कर लें। ये देखिए अब हमारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स रेडी हैं। तो हमने जो अपने वेट इंग्रेडिएंट्स तैयार करके रखे ना, ये थोड़ा थोड़ा ऐड करेंगे। ये जो हमने ऑयल, कर्ड और चीनी रखी थी ना ग्राइंड करके, ये देखिए दही, तेल और चीनी। अब इसका मिक्स थोड़ा थोड़ा इसमें ऐड करते जाएं और मिक्स करते जाएं। ये देखिए इस तरह से ऐड करके मिक्स कर लेंगे और इसमें दूध हम बाद में ऐड करेंगे।
दही फ्रेश यूज़ करनी है हमने, खट्टी दही से क्या होता है, केक का टेस्ट बिगड़ जाता है। और दही डालने से केक बहुत ही मॉइस्ट बनता है और Soft बनता है। ये देखिए सारा मैंने इसमें डाल लिया और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए अभी ये काफ़ी गाढ़ा है बैटर, तो हम इसमें दूध ऐड करेंगे। तो ये मैंने रूम टेम्परेचर पे दूध लिया है वन थर्ड कप, और थोड़ा थोड़ा इसमें ऐड करेंगे और बैटर की कंसिस्टेंसी एडजस्ट करेंगे। ये देखिए बैटर ना ज़्यादा पतला होना चाहिए और ना ज़्यादा गाढ़ा। तो दूध हम थोड़ा थोड़ा इसमें ऐड करते जाएंगे और मिक्स करते जाएंगे। ये देखिए बहुत ही हल्के हाथों से स्पैचुला से एक ही डायरेक्शन में हम इस तरह से कट एंड फोल्ड मेथड से इसे मिक्स करेंगे। और ये बचा हुआ दूध भी इसमें ऐड कर देंगे। तो ये पूरा मैंने इसमें वन थर्ड कप दूध डाला है। ये देखिए, और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब ये बैटर हमारा बिल्कुल रेडी है। ये देखिए इस तरह की कंसिस्टेंसी होनी चाहिए, बिल्कुल रिबन लाइक, ना ज़्यादा गाढ़ी और ना ज़्यादा पतली। अब हम इसमें Tutti फ्रूटी ऐड करेंगे। तो ये मैंने दो बड़े चम्मच Tutti फ्रूटी ली है, इसमें थोड़ा सा मैदा डालेंगे और इस तरह से मैदे से इसे कोट कर देंगे। इस तरह से क्या होता है, Tutti फ्रूटी केक के नीचे जाके नहीं बैठती है। आप चाहें तो इसे बिना Tutti फ्रूटी के भी बना सकते हैं। इसमें ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हैं, जैसे काजू, बादाम, किशमिश। ये देखिए अब इसे मिक्स कर लेंगे और थोड़ी सी Tutti फ्रूटी हम ऊपर से डालेंगे। ये देखिए इस तरह से मिक्स कर लिया हमने। अब हम इसे केक के बैटर को केक टिन में ट्रांसफ़र कर लेंगे। ये देखिए अब इसे अच्छे से हम टैप कर लेंगे। अब ऊपर से हम थोड़ी सी Tutti फ्रूटी डाल लेंगे जो हमने बचा के रखी थी। इस तरह से केक बहुत ही सुंदर दिखता है। ये देखिए अब हम इसे प्री हीटेड कढ़ाई में रख देंगे, जिसे हमने गरम किया है पाँच मिनट के लिए। बड़ी सावधानी से रखेंगे इस तरह से और लिड से कवर करके इसे बिल्कुल सिंपल लो फ्लेम पे हमने इसे 45 मिनट्स तक बेक करना है। तो 45 मिनट्स के बाद चेक कर लेते हैं। ये देखिए ये देखिए, बहुत बढ़िया से राइज हुआ है। तो सेंटर में एक टूथपिक या नाइफ डाल के चेक करेंगे। ये देखिए, टूथपिक बिल्कुल क्लीन निकली है। तो इसे हम बाहर निकाल के ठंडा कर लेते हैं। ये देखिए, बहुत बढ़िया से केक राइज हुआ है। आपको 50 से 55 मिनट्स भी लग सकते हैं। अब इसे अच्छे से ठंडा होने के बाद ही हम डीमोल्ड करेंगे। अगर आप गरम केक को डीमोल्ड करेंगे ना तो वो टूट जाएगा। तो इस साइड में तो मैंने बटर पेपर लगाया है और नाइफ से आप चाहें तो इसकी साइड्स भी क्लीन कर सकते हैं। अब ये मैंने एक प्लेट में निकाल लिया। ये देखिए, बहुत बढ़िया बना है हमारा ये केक। इसे कट करके देखते हैं। ये देखिए, कितनी स्मूथली कट रहा है ये। बहुत ही Soft, spongy और मॉइस्ट बना है। आप ज़रूर इस रेसिपी को घर पे ट्राई करें। आपको ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट्स में लिखकर बताएं, अपने फ्रेंड्स में भी शेयर करें। ये देखिए कितना Soft, spongy और मॉइस्ट बना है ये। आप ज़रूर इस रेसिपी को घर पे ट्राई करें। Thanks for watching.